Hello everyone, welcome to back my channel. और आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि Class 10th का जो polity है, ठीक है, राजनीतिक है, उसका chapter 1 अर्थात सत्ता की साझेदारी। इस वीडियो में सत्ता की साझेदारी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं और मोस्ट पीवीआई क्वेश्चन को देखने वाले हैं। अर्थात इस वीडियो को देखने के बाद आप लगभग सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे और एग्जाम में आपको यहीं से सवाल देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन को हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बेल्जियम में सामाजिक विभाजन का आधार है। मतलब जो बेल्जियम देश है उसमें समाज का जो बंटवारा हुआ था तो किसके आधार पर हुआ था? ऑप्शन ए जाति के आधार पर, सॉरी नस्ल के आधार पर, ऑप्शन बी जाति के आधार पर, ऑप्शन सी भाषा के आधार पर, ऑप्शन डी क्षेत्र के आधार पर। तो बेल्जियम में जो समाज का बंटवारा हुआ था वो हुआ था भाषा के आधार पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर टू कहता है, श्रीलंका में तमिल मुख्य रूप से कहाँ रहते थे? श्रीलंका में जो तमिल थे वो कहाँ रहते थे, ठीक है, ये पूछ रहा है। ऑप्शन ए उत्तर पूर्वी प्रांत में, ऑप्शन बी पश्चिम दक्षिण प्रांतों में, पश्चिम उत्तर प्रांतों में, और डी में है दक्षिण पूर्वी प्रांतों में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उत्तर पूर्वी प्रांतों में तमिल मुख्य रूप से रहते थे, श्रीलंका की बात कर रहे हैं। Question number three, question number three कहता है कि श्रीलंका में बहुसंख्यक कौन हैं? मतलब श्रीलंका में अधिक संख्या वाले कौन हैं? क्या वो तमिल हैं, क्या वो सिंहली हैं, क्या वे बौद्ध थे, या इनमें से कोई नहीं? तो श्रीलंका में सबसे अधिक संख्या के अगर कोई लोग रहते थे वो सिंहली भाषा बोलने वाले अधिक रहते थे। इसका option number B is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। बेल्जियम में डचों की आबादी कितना प्रतिशत है? मतलब बेल्जियम जो देश है इसमें डच कितने प्रतिशत रहते थे? तो बेल्जियम देश की बात करते हैं। ऑप्शन नंबर ए संतावन परसेंट चूँकि प्रतिशत की बात कर रहा है, ऑप्शन बी अंठावन परसेंट, ऑप्शन सी उनसठ परसेंट, ऑप्शन डी साठ परसेंट। तो इसका सही जवाब हो जाएगा उनसठ परसेंट। जी आप सही सोच रहे होंगे। Question number five, question number five, Belgium में मुख्य रूप से कौन सी भाषा बोली जाती है? ठीक है, हम वहाँ पे एक जो देखें कि बेल्जियम में डचों की आबादी कितना प्रति परसेंटेज में उनसठ परसेंट है, ठीक है। अब यहीं से आप अनुमान लगा सकते हैं जब उनसठ परसेंट लोग क्या थे, ठीक है, उनसठ परसेंट लोग आप देखते हैं सिर्फ और सिर्फ बेल्जियम में डचों की आबादी थी, मतलब सबसे अधिक तो डच थे, ये कन्फर्म हो गया। अब हम लोग बात करते हैं कि बेल्जियम में मुख्य रूप से कौन सी भाषा बोली जाती थी? तो देखिए यहाँ भाषा की बात करें तो जर्मन भाषा ऑप्शन नंबर ए में दिया है, बी में डच भाषा, सी में फ्रेंच भाषा। और अगर ये तीनों लगता है कि होगा तो ऑप्शन नंबर डी को टिक लगा सकते हैं, जर्मन, डच, फ्रेंच। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, को तीनों वहाँ पे बोले जा रहे थे, एक ही भाषा नहीं तीनों भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, उन्नीस सौ सत्तर से तिरानवे के मध्य बेल्जियम के संविधान में कितने संशोधन किए गए? मतलब बेल्जियम जो देश है ना, वहाँ पे संविधान में संशोधन किया गया था, ठीक है, कुछ परिवर्तन किया गया था सत्तर से तिरानवे के बीच में, ठीक है। क्यों? तो पता है सत्ता का बंटवारा, सत्ता का साझेदारी करने के लिए। ऑप्शन नंबर ये जो साझेदारी हुआ था, सॉरी ये जो संशोधन हुआ था कितना बार, तो संशोधन चार हुआ था ऑप्शन ए में, बी में तीन और सी में पाँच और डी में दो। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चार बार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर आगे बढ़ते हैं। सेवन नंबर कहता है श्रीलंका में सिंहली भाषा को एकमात्र राजभाषा के रूप में घोषित कब किया गया? मतलब श्रीलंका में जो सिंहली भाषा है उसको राज्य भाषा के रूप में दर्जा दिया गया, घोषित किया गया। तो आखिर ऐसा कब हुआ, या किस वर्ष हुआ? तो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है उन्नीस सौ सत्तावन, ऑप्शन नंबर बी में दे उन्नीस सौ उनसठ, ऑप्शन नंबर सी में उन्नीस सौ छप्पन, ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ तिरपन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ छप्पन is the right answer. Question number eight की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में कहता है कि भारत में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? भारत में जो शासन की प्रणाली, लोग शासन जो कर रहे हैं वो कैसा है? क्या संसदीय शासन प्रणाली है, एकात्मक है? एकात्मक मतलब सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार होना चाहिए और राज्य सरकार नहीं होना चाहिए, क्षेत्रीय सरकार नहीं होना चाहिए, तो उसको बोल देंगे एकात्मक सरकार। तो आप जानते हैं कि एकात्मक सरकार तो भारत में है ही नहीं है, तो ऐसे ही छड़ जाएगा। एक पक्षीय भी तो नहीं होगा, है ना, इनमें से कोई नहीं और ये ये दोनों में से कौन होगा? तो आपको जब दो ऑप्शन मिल गया है तो आप जानते हैं कि भारत में संसदीय प्रणाली चलता है। संसदीय प्रणाली लोकसभा राज्यसभा जो आप देखते हैं, ये सिस्टम चलता है हमारे देश में। तो option number A is the right answer. Question number nine की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, श्रीलंका में तमिल देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? मतलब श्रीलंका में तमिल देश की कुल जनसंख्या, मतलब तमिल जो है श्रीलंका में तमिल जो है, तमिल बोलने वाले जो लोग हैं वो अपने देश की कुल जनसंख्या के कितना परसेंट लोग तमिल भाषा बोलते हैं, ये पूछ रहा है, तो अठारह परसेंट इसका राइट आंसर होगा। ये तो डायरेक्ट आप लोग पढ़े होंगे, इसको टिक लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान, श्रीलंका में सिंहली जो भाषा बोली जा रही थी उसकी आबादी कितने परसेंट है? ऑप्शन ए चौहत्तर परसेंट, बी छिहत्तर परसेंट, ऑप्शन नंबर सी बहत्तर परसेंट और डी है अठहत्तर परसेंट। तो इसका राइट आंसर चौहत्तर परसेंट होगा।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, श्रीलंका में सत्ता की साझेदारी का क्या आधार है? मतलब श्रीलंका में सत्ता का बंटवारा हुआ, इसका आधार क्या है, बेस क्या है, मतलब किस प्रकार से सत्ता का बंटवारा किया गया था? तो अल्पसंख्यकवाद, बहुसंख्यकवाद, क और ख दोनों, अर्थात यहाँ पर बोले तो ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका सही जवाब बताइए कमेंट बॉक्स में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बहुसंख्यकवाद। चूंकि वहाँ पे अधिक भाषा बोलने वाले जो लोग थे वो कौन थे? सिंहली भाषा बोलने वाले अधिक लोग थे, और सिंहली भाषा जो बोल रहे थे उसकी संख्या चौहत्तर परसेंट था। ठीक है, तो चौहत्तर परसेंट अगर सिंहली भाषा बोलने वाले लोग अगर वहाँ पे रह रहे थे तो ये चूँकि इन लोग अपने आधार पर मतलब सरकार पर प्रेशर दे करके और अपने भाषा को राजकीय भाषा का दर्जा दिलाया, एक प्रकार से बहुसंख्यकवादी है। Option number B is the right answer. अगर हम क्वेश्चन नंबर बात करते हैं ट्वेल्व का, तो कौन सी जातीय समूह ब्रुसेल्स में बहुसंख्यक है? मतलब आप जानते हैं कि जो बेल्जियम देश है, ठीक है, तो बेल्जियम देश की अगर बात करते हैं इसकी राजधानी क्या है, तो ब्रुसेल्स है। ये कन्फर्म पता होना चाहिए। आप बेल्जियम की राजधानी जो ब्रुसेल्स है, अगर बेल्जियम में बात करें तो बेल्जियम पूरे देश में कौन सी भाषा अधिक बोली जा रही थी, तो डच भाषा बोली जा रही थी। कौन सी भाषा? डच, डच। लेकिन बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ राजधानी में कौन सी भाषा बोली जा रही थी, तो राजधानी में बात करें तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दे रखा है। जैसे अगर मैं बोलूँ, ठीक है, अगर मैं आपको बोलूँ, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए में जर्मन भाषा, ऑप्शन नंबर बी में इंग्लिश भाषा, सी में फ्रांसीसी भाषा और डी में डच भाषा। तो आप जानते हैं कि डच भाषा ओवरऑल पूरे देश में ये ज़्यादा बोली जा रहा था, कितना परसेंट? तो उनसठ परसेंट, ठीक है। लेकिन ब्रुसेल्स में जो अधिक संख्या में लोग बोले जा रहे थे भाषा, वो इसका सही आंसर होगा फ्रांसीसी भाषा। Option number C is the right answer. बात करते हैं कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, तो श्रीलंका का राजकीय धर्म क्या है? मतलब वहाँ का राजकीय भाषा क्या घोषित किया गया था और राजकीय धर्म क्या था वहाँ पे, मतलब मुख्य धर्म क्या था, बात करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस्लाम धर्म, ऑप्शन नंबर बी हिंदू धर्म, ऑप्शन नंबर सी ईसाई धर्म, ऑप्शन नंबर डी बौद्ध धर्म। तो जिसे कि जानते हैं जो श्रीलंका में जब सत्ता का बंटवारा नहीं किया गया था तो वहाँ पे अधिक से अधिक क्या हुआ था ना कि सरकार और जनता के बीच में अधिक लड़ाइयाँ लड़ी, जिसको गृह युद्ध के नाम से जानते हैं। तो वहाँ पे अगर धर्म की बात करते हैं तो बौद्ध धर्म के लोग अधिक थे, मतलब बौद्ध धर्म को राजकीय धर्म का दर्जा दिया गया था। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकेंड लास्ट क्वेश्चन का कि भारत में क्षेत्रीय सरकार के लिए दूसरा नाम क्या है?
तो भारत में क्षेत्रीय सरकार के लिए दूसरा अगर नाम देखा जाए तो ऑप्शन नंबर ए प्रांतीय सरकार, ऑप्शन नंबर बी राज राज्य सरकार और सी में सामुदायिक सरकार, डी में कोई नहीं। तो उसका सही जवाब हो जाएगा राज्य सरकार। और आज का हमारे इस वीडियो का, इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट वीआई क्वेश्चन है, बेल्जियम को स्वतंत्रता कब प्राप्त हुई, मतलब बेल्जियम कब आज़ाद हुआ, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन भी दे रखा है 4 अक्टूबर 1830 को, उन्नीस अक्टूबर सॉरी उन्नीस अप्रैल 1828 को, 4 अक्टूबर 1835 को और 4 अक्टूबर 1840 को। तो इसका सही जवाब क्या होगा? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख सकते हैं अगर आता है तो, ठीक है। और हमें लगता है कि आप अब तक लिख चुके होंगे और आप बता चुके होंगे, ठीक है। मन ही मन में आप जवाब दे सकते हैं कि सर इसका आंसर ये होगा, सोचिए और फिर हम इसका सही जवाब बताते हैं। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 4 अक्टूबर 1830 is the right answer. इस प्रकार से हमारे 15 क्वेश्चन मोस्ट वीआई क्वेश्चन थे। चूँकि आपको ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ना भी नहीं है, अरे 20 से 30 क्वेश्चन ही तो मात्र आपसे 30 क्वेश्चन ही तो मात्र आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम, बोर्ड एग्जाम में, jharkhand board एग्जाम की बात करें तो 30 क्वेश्चन के लिए आप कितना क्वेश्चन रटोगे। तो मेन मेन क्वेश्चन जो है आपको इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगा, ठीक है। Exam topper 5.0 की बात करते हैं, ठीक है, कि वो आपको ये वो चैनल है जो आपको सोशल साइंस के लिए स्पेशलिस्ट ये आपको देता है वीडियो, ठीक है। बाकी और भी चैनल में जाइएगा तो आपको सारे सब्जेक्ट को मिल जाता है, बट हमारे चैनल में सिर्फ स्पेशलिस्ट है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एसएसटी, आपको अदर विषय नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो एसएसटी के लिए आपका जो बेस्ट चैनल है वो है exam topper 5.0, तो आप इसको सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों को शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कौन सा वीडियो चाहिए आने वाले अगले वीडियो का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।